नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आपके साथ मैं हूं शिप्रा झा। North Korea के शासक, अ, किम जोंग को कौन नहीं जानता है। हर बार वो अपनी क्रूरता और कड़क मिजाज के लिए सुर्खियों में रहते हैं, कड़े फैसलों को लेकर सुर्खियों में रहते हैं। लेकिन इस बार उनके एक बयान ने दुनिया भर के देशों को डरा दिया है और शहर अब, अब ये बहस छिड़ गई है कि आखिर वो ऐसा बयान क्यों दे रहे हैं। दरअसल North Korea के शासक किम जोंग ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि वो अपने देश में परमाणु हथियारों की संख्या को बढ़ा रहे हैं और अपनी सेनाओं को ट्रेंड भी कर रहे हैं। साथ ही साथ अपनी सेना को अलर्ट रहने के निर्देश भी दिए हैं, युद्ध के लिए तैयार होने का निर्देश दिया गया है। तो ऐसे में अब ये बहस ये छिड़ गई है कि आखिर North Korea जो कि गरीब देशों में से आता है, उसके पास इतने बैलिस्टिक मिसाइल कैसे आते हैं, इसे खरीदने के लिए उसे कौन पैसे देता है। तो इस सब को लेकर आपको इस वीडियो में जानकारी देते हैं। आखिर गरीब देश North Korea के पास नई-नई बैलिस्टिक मिसाइल खरीदने के लिए पैसे कहां से आते हैं और सेना को मजबूत करने के लिए किम जोंग को कौन पैसे देता है। ये बहस इसलिए छिड़ गई है क्योंकि North Korea की तरफ से ये बड़ा ऐलान किया गया है। North Korea की आय का स्रोत क्या है? North Korea के सन की शासक Kim Jong Un ने अपने एक बयान से पूरी दुनिया को डरा दिया। उत्तर कोरिया के सुप्रीम लीडर ने कहा कि वो अपने देश में परमाणु हथियारों की संख्या में बढ़ोतरी करने जा रहे हैं। इसके अलावा किम जोंग ने अपने सैनिकों को भी युद्ध के लिए तैयार रहने के लिए कहा है। Kim Jong Un के इस बयान के बाद अब इस बात को लेकर बहस छिड़ी हुई है कि आखिर गरीब देश North Korea के पास नई-नई बैलिस्टिक मिसाइल खरीदने के लिए पैसे कहां से आते हैं और सेना को मजबूत करने के लिए किम जोंग को पैसे कौन देता है। North Korea की आय के स्रोत क्या है? तो ब्रिटानिका की रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर कोरिया की अर्थव्यवस्था सेंट्रलाइज्ड है, यानी अर्थव्यवस्था में आय के स्रोत अलग-अलग तरह के ना होकर गिने चुने हैं। North Korea के इतिहास को देखें तो 1950 से पहले तक यहाँ की अर्थव्यवस्था कृषि पर काफी निर्भर थी, लेकिन धीरे-धीरे खेती का योगदान कम होता गया। जहां एक तरफ दुनिया भर के देश विदेशी निवेशकों को अपने देश में आकर्षित कर रहे हैं, आपको जानकर हैरानी होगी कि North Korea चुनिंदा क्षेत्रों को छोड़कर कहीं भी विदेशी निवेश को इजाजत नहीं देता है। दरअसल North Korea कई तरह से कमाई करता है। चीन लंबे समय से North Korea को क्रेडिट लोन देता रहा है। इसके अलावा समय-समय पर North Korea रूस से भी आर्थिक मदद लेता रहा है, जिसका इस्तेमाल हथियार निर्माण के लिए किया जा सकता है। उत्तर कोरिया में करीब 200 प्रकार के खनिज खदान से निकाले जाते हैं, जिन्हें अलग-अलग देशों को बेचा जाता है। इसमें लोहा, कोयला, सोना, मैग्नेसाइट, सीसा और जस्ता जैसे खनिज पदार्थ शामिल हैं। इसके अलावा यहाँ टंगस्टन, ग्रेफाइट, बेराइट और मोलिब्डेनम भी खदानों से निकाला जाता है। यहाँ सरकार ही सहकारी समितियां बनाकर उद्योग का संचालन करती हैं। औद्योगिक और कृषि मशीनरी का निर्माण प्योंगयांग के पास कांगसोन और हुईचोन सहित कई अन्य शहरों में किया जाता है। रसायनों का उत्पादन उर्वरकों और पेट्रोकेमिकल्स पर केंद्रित है, जिनमें से अधिकांश प्योंगयांग के उत्तर में अंजू क्षेत्र में निर्मित होते हैं। कपड़ा उद्योग प्योंगयांग, सिनुएजू और सुनचोन में केंद्रित है। कोरिया में एक ही बैंक है, Democratic People's Republic of Korea का सेंट्रल बैंक है। कई दूसरे स्टेट बैंक हैं जिनकी निगरानी सेंट्रल बैंक ही करता है। इनमें से एक विदेशी व्यापार बैंक है जो सभी विदेशी लेन देन और जब लागू हो विदेशी मुद्राओं को संभालता है। तो ये तो रही North Korea के आय और स्रोत की बात। हालांकि North Korea जो है वो चीन और रशिया पर भी काफ़ी डिपेंडेंट है। हालांकि जिस तरीके से North Korea की तरफ से अब ये बड़ा बयान दिया गया है कि परमाणु हथियारों का कलेक्शन बढ़ाया जा रहा है और सेना को युद्ध के लिए तैयार होने की बात कही जा रही है, तो पूरे देश भर में और दुनिया भर में ये चर्चा शुरू हो चुकी है कि आखिर किम जोन आगे क्या करने वाले हैं। बड़े updates के लिए आप जुड़े रहिए News18 बिहार झारखंड के साथ।